हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्लास सेवन का social science पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि चैप्टर नंबर थर्टीन को हमें स्टार्ट करना है। इस चैप्टर में हमें Delhi sultanate के हिस्ट्री को पढ़ना है। टोटल 320 साल के हिस्ट्री को हम लोग पढ़ेंगे। चैप्टर काफ़ी ज़्यादा लंबा है, इसीलिए इसको हम लोग पार्ट्स में करेंगे। ये पहला पार्ट है और इसके बाद वाले पार्ट्स का वीडियो भी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। आपके क्लास के हर सब्जेक्ट के हर चैप्टर को सबसे बेहतर तरीके से समझने में DAV GURU आपकी मदद कर सकता है। इसके लिए बस आपको इस चैनल के PLAYLIST में जाना है, जहां पर अलग अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोज़ मिल जाएंगे। यहां से आप अपने क्लास के वीडियोज़ को कभी भी बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए ताकि आपके क्लास के हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिलता रहे। जैसा कि हम पहले ही बताए कि चैप्टर काफ़ी ज़्यादा लंबा है, इसीलिए ब्रेन मैपिंग करना कंपलसरी हो जाता है। तभी तो हमें समझ में आएगा ना कि कौन कौन सा टॉपिक इस चैप्टर में हमें पढ़ना है। सबसे पहले इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन हमें देखना है, जिसमें कि इस चैप्टर की स्टोरी को हम लोग पिछले चैप्टर के स्टोरी से कनेक्ट करेंगे ताकि एक स्टोरी लाइन कंटिन्यू हो सके और हमारे लिए समझना आसान हो सके। उसके बाद हमें स्लेव डायनेस्टी के बारे में पढ़ना है, जिसका एक और नाम है मामलुक डायनेस्टी। ये चला था 1206 से लेकर 1290 सीई तक। इस डायनेस्टी के जितने भी इंपॉर्टेंट रूलर्स थे उनके बारे में भी इस टॉपिक के अंदर हमें डिटेल में पढ़ना है। उसके बाद हमें खिलजियों के बारे में पढ़ना है, जिन्होंने 1290 से लेकर 1320 सीई तक शासन किया था। उसके बाद हम लोग तुगलक डायनेस्टी के बारे में पढ़ेंगे, जिन्होंने 1320 से लेकर 1412 सीई तक शासन किया था। उसके बाद लोधी डायनेस्टी 1451 से लेकर 1526 सीई तक, और उसके बाद ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा ऑलमोस्ट। सबसे अंतिम में एक और टॉपिक है गवर्नेंस ड्यूरिंग सल्तनत पीरियड। ये जो Delhi sultanate का पीरियड था उसमें गवर्नेंस कैसा चलता था, राजकाज कैसा चलता था, उसके बारे में सबसे अंतिम टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। आराम से ईयरफोन लगाकर बैठ जाइए और पूरे चैप्टर को कहानी की तरह सुनिए, ऑटोमेटिकली आपको सब कुछ याद हो जाएगा। 12वीं शताब्दी के अंत तक अगर हम लोग प्रिसाइजली बात करें तो 1173 से 1290 ईस्वी के बीच में भारत छोटे बड़े राज्यों में बट चुका था। भारत एक यूनाइटेड स्टेट नहीं रहा था। उस समय के शासकों के बीच में कोई यूनिटी नहीं था, उनके बीच में हमेशा युद्ध होते रहता था। इसी परिस्थिति का फायदा उठाने के लिए घोर का एक शासक जिसका नाम था गयासुद्दीन मोहम्मद, और वो मोहम्मद घोरी के नाम से भी फेमस था, वो इंडिया पर अटैक कर लेता है और पंजाब, सिंध और बाकी के कुछ राज्यों को जीत लेता है। उसके बाद 1191 में मोहम्मद गोरी को पृथ्वीराज चौहान चैलेंज करते हैं, जो कि दिल्ली और अजमेर के शासक थे। दूसरे राजपूत राजाओं की मदद से पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी को हरा देते हैं और मोहम्मद गोरी किसी तरह वहां से भागने में कामयाब हो जाता है। सिर्फ एक साल बाद 1192 में मोहम्मद गोरी फिर से तैयारी करके वापस लौटता है और इस बार वो जयचंद को अपने पक्ष में कर लेता है। जयचंद भारत का ही एक राजपूत राजा था जो कि पृथ्वीराज चौहान से जलता था, इसीलिए वो मोहम्मद गोरी का साथ देने के लिए तैयार हो जाता है और इस बार घोरी पृथ्वीराज चौहान को हराने में कामयाब हो जाता है। इस बार भी बहुत से राजा पृथ्वीराज चौहान के साथ थे, वो अकेले नहीं थे, फिर भी वो इस युद्ध को नहीं जीत पाते हैं। तुर्कों ने अजमेर और दिल्ली को अपने कब्जे में ले लिया और बाद में उन्होंने जयचंद को एक युद्ध में मार दिया 1194 में। जयचंद वही जिन्होंने तुर्कों की मदद की थी पृथ्वीराज चौहान को हराने के लिए। उसके बाद मोहम्मद घोरी भारत से बहुत सारा धन लेकर घोर वापस लौट गया। उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत का डेप्यूटी अपॉइंट कर दिया। अपने बदले में भारत पर शासन करने के लिए उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत में छोड़ दिया। फिफ्टींथ ऑफ मार्च 1206 को मोहम्मद घोरी को खोखर सोल्जर्स ने मार दिया। खोखर एक समुदाय का नाम है और उसके सैनिकों ने मोहम्मद घोरी को घेर कर बुरी तरीके से मार दिया। उसके बाद इंडियन टेरिटरी का पूरा कमांड कुतुबुद्दीन ऐबक के अंडर में आ गया, जो कि मोहम्मद घोरी का एक स्लेव था। पहले के जो शासक हुआ करते थे स्लेव रखा करते थे, वो लोगों को खरीद कर अपना दास बना लिया करते थे और कुतुबुद्दीन ऐबक वैसा ही एक दास था जिसको मोहम्मद घोरी ने खरीद कर अपने पास रखा था। क्योंकि ऐबक मोहम्मद घोरी का स्लेव था, उसका दास था, इसीलिए उसने जिस डायनेस्टी की शुरुआत की उसको हम लोग स्लेव डायनेस्टी कहते हैं। एक मैप यहाँ पर दिया गया है जिसमें बताया जा रहा है कि Delhi sultanate थर्टीन सेंचुरी में कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। इसके बारे में आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। आप इस वाले रीजन को याद रखिएगा, ये वाला जो एरिया है इतने दूर में Delhi sultanate फैला हुआ था। तो अब हमें Delhi sultanate के सबसे पहले डायनेस्टी के बारे में पढ़ना है जो कि है स्लेव डायनेस्टी, या इसको मामलुक डायनेस्टी भी कहा जाता है। मामलुक डायनेस्टी या स्लेव डायनेस्टी 1206 ईस्वी से लेकर 1290 ईस्वी तक शासन किया था Delhi sultanate पर। स्लेव डायनेस्टी का सबसे पहला शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक। इसने 1206 ईस्वी से लेकर 1210 ईस्वी तक सिर्फ चार साल ये शासन कर पाया था। ऐबक ने स्लेव डायनेस्टी की शुरुआत की थी। इस डायनेस्टी को स्लेव डायनेस्टी इसीलिए कहा जाता था क्योंकि इस डायनेस्टी में जितने भी राजा हुए या तो वो स्लेव थे या तो स्लेव के बच्चे थे। ऐबक एक मजबूत साम्राज्य बनाने में कामयाब हुआ था क्योंकि उसके पास बहुत अच्छी मिलिट्री पावर थी। उसने यल्दूज को हराया जो कि गजनी का शासक था और पंजाब को उससे आज़ाद करवाया। ऐबक को लिटरेचर, आर्ट और आर्किटेक्चर बहुत पसंद था। हमेशा वो इन तीनों चीज़ों को बढ़ावा देता था। उसने कुतुब मीनार बनवाया था। कुव्वत उल इस्लाम नाम का एक मस्जिद है जो कि दिल्ली में है, उसको भी उसी ने बनवाया था। इसके अलावा उसने एक और मस्जिद बनवाया था जो कि ढाई दिन का झोपड़ा नाम से फेमस है और ये अजमेर में है। उसके दरबार में कई लेखक भी थे जिनमें कि एक का नाम था हसन आजमी और दूसरे का नाम था मुबारक शाह। अंततः 1210 ईस्वी में ऐबक की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद उसका बेटा आराम शाह राजा बन जाता है। लेकिन नोबल्स को वो बिल्कुल पसंद नहीं था। ध्यान से समझिए कि नोबल्स किनको कहा जाता था।
राज्य में राजा के बाद जो सबसे अमीर लोग हुआ करते थे उनको नोबल्स कहा जाता था, और राजा कौन बनेगा इसमें नोबल्स की बहुत बड़ी भागीदारी हुआ करती थी। इसीलिए इल्तुतमिश जो कि ऐबक का दामाद था और बदायूं का सूबेदार था, उसको रूल करने के लिए, शासन करने के लिए इनवाइट किया जाता है। नोबल्स उनको बुला लेते हैं, वो आराम शाह को हरा देता है और सुल्तान बन जाता है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, आप उसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। सबसे पहले आपसे पूछा जा सकता है कि स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर कौन था, तो कुतुबुद्दीन ऐबक था। उसके बाद आपसे पूछा जा सकता है कि ऐबक ने क्या-क्या बनवाया था। उसने कुव्वतुल इस्लाम नाम का एक मस्जिद बनवाया था, कुतुब मीनार बनवाया था और ढाई दिन का झोपड़ा जो कि अजमेर में है इसको भी उसने बनवाया था। और उसका मृत्यु कब हुआ ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अब हमें इल्तुतमिश के बारे में डिटेल में पढ़ना है, जिसने 1210 ईस्वी से लेकर 1236 ईस्वी तक शासन किया था। आराम शाह को हराने के बाद इल्तुतमिश दिल्ली को कैपिटल बना लेता है, दिल्ली को राजधानी बना लेता है। सुल्तान बनने में इल्तुतमिश को कई सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, लेकिन उन सभी कठिनाइयों का सामना वो बहादुरी से करता है। वह अपने सभी विरोधियों को हरा देता है। वह गजनी के यलदोज को भी हरा देता है तथा सिंध और मुल्तान के कुबेचा को भी हरा देता है। इल्तुतमिश एक योग्य और बड़ा ही चालाक शासक था। उसने तुर्किश एम्पायर को गजनी और दूसरे विदेशी ताकतों से आज़ाद करवाया और अपनी शक्तियों को और मजबूत बना लिया। उसने अपनी कूटनीति से एक बार अपने आप को और दिल्ली को चंगेज खान से बचाया था। चंगेज खान एक मुगल कनकरर था जो कि जिस राज्य से युद्ध करता था उस राज्य को जीत ही लेता था। हुआ यह था कि चंगेज खान शाह का पीछा कर रहा था जो कि ख्वारिज्म का शासक था। शाह भागते भागते पहुंचा इल्तुतमिश के पास, दिल्ली आ गया और बोला कि मुझे शरण दे दो, मुझे यहाँ पर छुपा कर रख लो। लेकिन इल्तुतमिश जानता था कि अगर इसको हम छुपा कर रखें तो चंगेज़ खां दिल्ली पर अटैक करेगा और दिल्ली को जीत लेगा। इसीलिए उसने अपनी कूटनीति का परिचय देते हुए शाह से कहा कि दिल्ली का क्लाइमेट आपको सूट नहीं करेगा, आप यहाँ पर रहेंगे तो आप बीमार पड़ जाएंगे, इसीलिए आप यहाँ पर नहीं रहिए, आप किसी और राज्य में चले जाइए। इल्तुतमिश ने शासन व्यवस्था में कई सारे बदलाव किए थे ताकि दिल्ली सल्तनत पर वह अपनी पकड़ और मजबूत बना सके। उसने 40 तुर्किश नोबल्स का एक ग्रुप बनाया था जिसको चालीहा कहा जाता था और वो सभी नोबल्स उसके हिसाब से काम करते थे, सबको उसने अपने कंट्रोल में रखा था। उसने अपने साम्राज्य को छोटे-छोटे हिस्सों में बांट दिया था और उनको इक्ताज कहा जाता था ताकि एडमिनिस्ट्रेशन को एफिशिएंटली चलाया जा सके। उसने चांदी के सिक्कों को इंट्रोड्यूस किया था जिसको टंका कहा जाता था और उसने कॉपर के सिक्कों को भी इंट्रोड्यूस किया था जिसको जीतल कहा जाता था। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उसको अंडरलाइन कर लीजिए। सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि इल्तुतमिश कब से कब तक शासन किया था।
इवन जितना भी डेट है इस चैप्टर में सबको आपको याद रखना है, डेट के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद आपको याद रखना है कि इल्तुतमिश ने किसे अपना कैपिटल बनाया था, तो दिल्ली को अपना कैपिटल बनाया था। उसके बाद आपको याद रखना है कि चालीहा क्या होता है और सिल्वर कॉइन्स को टंका कहा जाता था और कॉपर कॉइन्स को जीतल कहा जाता था। इल्तुतमिश को भी कला और साहित्य बहुत पसंद था, वो दोनों चीज़ को बढ़ावा देता था। मिहनाज उस सिराज नाम का एक फेमस राइटर उसके दरबार में रहता था। उसने इल्तुतमिश की जीवनी लिखी थी जिसमें कि इल्तुतमिश के कार्यकाल के बारे में बहुत कुछ बताया गया है। रूहानी और उसामी जैसे लेखक और कवि भी उसके दरबार की शोभा बढ़ाते थे। इन सब के साथ साथ इल्तुतमिश एक कट्टर सुन्नी मुस्लिम था। वो शिया मुस्लिम्स और हिंदूज के साथ बहुत बुरा व्यवहार करता था। मुस्लिम्स दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं सुन्नी और एक होते हैं शिया। दोनों एक दूसरे के जस्ट अपोजिट होते हैं, दोनों एक दूसरे के हमेशा विरोधी होते हैं। क्योंकि इल्तुतमिश एक सुन्नी मुस्लिम था, इसीलिए वो शिया मुस्लिम्स को कभी पसंद नहीं करता था। उस समय कोई रूल ऑफ इनहेरिटेंस नहीं था, मतलब राजा के बाद राजा का बेटा ही राजा बनेगा ऐसा कोई नियम नहीं था। इसीलिए जब भी किसी राजा का डेथ होता था उसके बाद कियोस होता था, बहुत भयानक युद्ध होता था राजा बनने के लिए। इल्तुतमिश को अपने बेटों पर थोड़ा भी भरोसा नहीं था। वो नहीं चाहता था कि उसके बेटे उसके बाद राजा बने, वो चाहता था कि उसकी बेटी जिसका नाम था रजिया वो उसके बाद महारानी बने। रजिया एक योग्य और बहुत ही मजबूत शासक थी और इसके बाद हमें उन्हीं के बारे में डिटेल में पढ़ना है। रजिया सुल्तान, इन्होंने 1236 से लेकर 1240 ईस्वी तक शासन किया था। सिर्फ चार साल के लिए इनको शासन करने का मौका मिला था। इल्तुतमिश के मरने के बाद नोबल्स ने उसके सबसे बड़े बेटे रुकनुद्दीन फिरोज को सुल्तान बना दिया, लेकिन सुल्तान बनने के केवल सात महीने के बाद ही उसकी हत्या हो गई और रजिया को सुल्तान बना दिया गया। रजिया ने सुल्तान बनते ही अपने अपोनेंट्स को कुचलना शुरू कर दिया। वो ऊंचे पदों पर नॉन तुर्क नोबल्स को रखती थी, मतलब ऐसे नोबल्स जो कि तुर्क नहीं थे। ऐसा इसीलिए क्योंकि तुर्क नोबल्स स्टार्टिंग से ही नहीं चाहते थे कि रजिया सुल्तान बने। रजिया सुल्तान एक बहुत अच्छी मिलिट्री जनरल थी और समय के साथ उसने अपने आप को एक बहुत अच्छा शासक भी साबित किया। वह हमेशा पुरुष के तरह कपड़े पहनती थी जब भी उसे कोई भी युद्ध करने जाना होता था। रजिया को बहुत कम समय तक शासन करने का मौका मिला, लगभग उन्होंने साढ़े तीन साल तक शासन किया और 1240 ईस्वी में एक युद्ध में उनकी मौत हो गई। रजिया के जाने के बाद नोबल्स ने बहरम शाह को सुल्तान बना दिया, जिसने 1240 ईस्वी से 1242 ईस्वी तक शासन किया। केवल दो साल तक ये शासन कर पाया। उसको 1242 ईस्वी में एक युद्ध में मार दिया गया। उसके बाद अलाउद्दीन मसूद शाह को शासन करने का मौका मिला और वह 1242 ईस्वी से बारह ईस्वी तक शासन कर पाया। एक बात यहाँ पर समझने लायक है, उसको ध्यान से समझिए, नहीं तो आप कंफ्यूज कर जाएंगे। यहाँ पर बताया गया है कि 1242 ईस्वी से बारह ईस्वी तक अलाउद्दीन मसूद शाह का शासन था, लेकिन इसके बाद देखिए यहाँ पर एक और राजा के बारे में बताया गया है, एक और शासक के बारे में बताया गया है जिसका नाम है नासिरुद्दीन महमूद, जिसने 1246 ईस्वी से बारह तक। उसी टाइम पीरियड में एक और राजा के बारे में बताया गया, एक और शासक के बारे में बताया गया। तो ऐसा कैसे पॉसिबल है कि एक ही टाइम पीरियड में दो शासक ने शासन किया? कुछ देर पहले हम लोग पढ़े थे कि इल्तुतमिश ने अपने एम्पायर को बहुत सारे हिस्सों में बांट दिया था ताकि एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छे से चलाया जा सके। इन्हीं हिस्सों में से कुछ हिस्सों पर अलग सुल्तान का शासन चलता था और कुछ हिस्सों पर अलग सुल्तान का शासन चलता था। इसीलिए एक ही टाइमलाइन में आपको दो अलग अलग सुल्तानों के बारे में यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो चलिए नासिरुद्दीन महमूद के बारे में पढ़ लेते हैं कि ये कहाँ से टपक गया बीच में। नासिरुद्दीन महमूद 1246 ईस्वी से लेकर बारह ईस्वी तक शासन किया था। बात है 1246 ईस्वी की। इल्तुतमिश का सबसे छोटा बेटा था नासिरुद्दीन महमूद। इसको सुल्तान बना दिया गया था और ये लगभग 20 साल तक सुल्तान बना रहा। गियासुद्दीन बलबन उसके दरबार में प्राइम मिनिस्टर था, लेकिन एक्चुअल में वही शासन कर रहा था। पूरा कंट्रोल उसके हाथ में था, जैसा ये बोलता था वैसा ही नासिरुद्दीन महमूद करता था। उसके बाद नासिरुद्दीन महमूद का डेथ हो जाता है बारह ईस्वी में और बलबन सुल्तान बन जाता है, क्योंकि नासिरुद्दीन महमूद का कोई भी बेटा नहीं था। अब हमें गयासुद्दीन बलबन के बारे में पढ़ना है, जिसने बारह ईस्वी से बारह ईस्वी तक शासन किया था। बलबन एक मजबूत और योग्य शासक था। उसने अपने सभी विरोधियों को दबाया और लोगों में दिल्ली सल्तनत के प्रति आज्ञाकारिता और देश प्रेम का भाव उत्पन्न किया। बलबन ने उन सभी पावर्स को छीन लिया जो कि इल्तुतमिश ने 40 तुर्किश नोबल्स के ग्रुप को दिया था। ऐसा उसने इसीलिए किया ताकि अपने पोजीशन को और स्ट्रांग बना सके। वह एक ऐसा सुल्तान था जो कि हमेशा न्याय पर विश्वास करता था। वो कभी भी किसी मुजरिम को नहीं छोड़ता था, चाहे वो आम आदमी हो या कोई नोबल ही क्यों ना हो। उसका दरबार बहुत ही डिसिप्लिन था, उसके परमिशन के बिना कोई बोल भी नहीं सकता था और हंस भी नहीं सकता था, और अगर कोई ऐसा करता था तो उसको सजा मिलती थी। उसने सुल्तान पद की प्रतिष्ठा और ताकत को बढ़ाया। अपने राज्य की सीमा की रक्षा करने के लिए उसने बहुत बड़े बड़े किले बनवाए थे और उस पर सबसे अच्छे गार्ड्स को चुन चुन कर रखता था। फाइनली 1286 में गयासुद्दीन बलबन का डेथ हो जाता है। उसके डेथ के बाद एक कंफ्यूजिंग सिचुएशन क्रिएट हो जाता है कि कौन सुल्तान बनेगा, क्योंकि उस समय सुल्तान बनने लायक कोई भी बंदा सामने नहीं दिख रहा था। दो साल बाद 1290 ईस्वी में जलालुद्दीन खिलजी, जो कि खिलजी डायनेस्टी का पहला शासक था, ये बलबन के सक्सेसर को हरा देता है। बलबन के बाद एक कमजोर राजा बनता है जिसको हरा देता है ये, और दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर खुद बैठ जाता है। तो फाइनली हमने स्लेव डायनेस्टी को पूरा खत्म कर लिया। अगले क्लास में हम लोग खिलजियों के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें कि सबसे पहले हम लोग जलालुद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपको इसका अगला पार्ट भी चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। आपके क्लास के सोशल साइंस का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहां पर आपको हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा। और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।